त्वेज वालकम बेक तूमाइज चैनल आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पर इस्ट्राइल को इस ट्राइल घॉल पर प्रेंश आप लोगो को टाीव परकी पता चल गया होगा आज और मेरे किस्वेसे के बारे में हाँ फ्रेंज आज आज आप मैं आप लोगों को बताऊंगे कि मुलतानी मिट्टी का बेस्ट पैक आप कैसे बना सकते हैं उसके लिए हमें पहला इंगेरियंग चाहिए मुलतानी मिट्टी का पाउडर यहाँ पन में ले रही हूं 100% हरवल है आप दिख सकते है तो फिन उसके बाद में लेने वाली हैं डावर, गुलाभी रोज वाटर आप के पास जो ग्लभ जल है स्टे कि लगाने आप उसे यूज़ कर सकते हैं उसके बाग में लेने वाली हूं पतंजल या लपेडा जेल पहले और एक एक क्लीन बॉल भी ले सकते हैं मैं इसमें हमें से मुलतानी मिट्टी या चंदान का पैक जो भी बनाते हूं इसमें बनाती हूं आज सुबर भी बनाई थी मेरे कजन को पैस पे लगाने के लिए तो मैं अभी क्लीन नहीं किया मैंने आप तो क्लीन बॉल ले सकते हैं अगर आपके पास कोई ऐसा यह तो ले सकते हैं जो आप मैं हमें से इसमें ही यूज़ करती हूं पैस्टेर प्रेंज पहले हम इसका डेर चमच तक पाउडर लेंगे तेखिए फ्रेंज यह मैंने ले लिया उसके बाद हमें थोड़ा सा यह बड़ा दिया बचाईए इतना जाही रस काफी है इसके बाद हमें जाही है गुलब जल जितना आपको लगे उतना ही ले इसे ज्यादा नहीं इसे आप उंगली के हर्प से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर आप इसे चाहे तो अब इसे चाहे तो डर्श के हर्प से भी कर सकते हैं और थोड़ा सा गुलब जल लगेगा मैंने और थोड़ा सा एड़ कर दिया है आप लोग देख सकते हैं इसे अच्छी तरह किसे मिला लीजिए देखिए फ्रेंज मैंने इसको बना लिया है इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है कि यह ज्यादा ठीक भी ना हो और ज्यादा पतला भी ना हो पतला होगा तो चेहरे से क्या बताव गिला गिला हो जाएगा ठीक होगा तो ब्लेंट नहीं हो पाएगा अच्छी तरह किसे सो फ्रेंज आप इसे लगा कर 15 मिनिट के लिए रखकर धो दीजे उसके बाद देखेंगे आपके फेस पे कितना इंस्टरल ग्रो आ रहा है और उसके बाद आप कोई भी मॉस्ट्राजर लगा सकती है जॉई का भी है पतंजल के अलोबेरा जेल भी उसकर सकते हैं मैंने इसके उपर भी फुल रिव्यू किया है आप तरह मेरे चैनल पर वो देख सकते हैं और जॉई के मॉस्ट्राजर के बारे में भी मैंने फुल रिव्यू किया है तो फ्रेंज अगर मेरी आज की वीडियो आप लोग की अच्छी लगी तो प्लीज इसे शेयर करना लाइक करना एंड कमेंट ब बेल बटन है उसे भी प्रेस करना ताकि मेले आने वाले वीडियो की नोटिफिक्शन आप लोग को मिलती रहें